हेलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग? तो आज इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं Realme 10 Pro Plus 5G के बारे में, जो हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो, तो चलिए अब फ़िलहाल बात करते हैं Realme 10 Pro Plus 5G के बारे में। सबसे पहला हमारा पॉइंट आता है बॉक्स कंटेंट्स। बॉक्स में हमें सारे चीज़ें मिलते हैं, phone, charger, cable, case, property paper, SIM ejector tool. मतलब Realme ने ना सारी चीज़ें भर भर के दी है और हेडफोन जैक हटा दिया है। यहाँ पे बहुत मतलब मुझे यहाँ पे दुखा गाइस, क्योंकि Realme ने पिछले बार हेडफोन जैक दिया था Realme 9 Pro Plus में, लेकिन इस बार इन्होंने हटा दिया है। एटलीस्ट हेडफोन जैक तो भी दे देते, वो कन्वर्टर होता है, लेकिन नहीं दिया, क्या ही कर सकते हैं हम। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, 6.7 इंच वाला फुल एच डी प्लस एक ओलेड डिस्प्ले मिलता है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, 360 हर्ट्ज़ का सैम्पलिंग रेट है, nine three ninety three point six five screen to body ratio है। मतलब इसके बेजल्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्लिम है। Realme ने तो इवन तो कंपैरिजन किया है एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा के साथ कि एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा से भी हमारे बेजल्स पतले हैं, जो चिन और हेड रहता है ना, वो एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा से भी पतली है, ऐसा इन्होंने कंपैरिजन किया है। बाकी ये कर्व डिस्प्ले, डिस्प्ले तो Realme ने बजट में हमें कर्व डिस्प्ले दिया है, यहाँ पे बहुत अच्छी बात की है, क्योंकि रियल मतलब जो कर्व डिस्प्ले आता है ना वो महँगा रहता है, और अगर वो तीस हज़ार के नीचे नीचे पॉसिबल नहीं हो पाता, वो महँगा रहता है। बाकी ना इसमें T U V rain Rheinland low light blue certification है, मतलब रात में आप कोई मोबाइल देख रहे हो तो आपका जो डिस्प्ले है ना तो वो ब्लू लाइट फिल्टर करके आपके मोबाइल से बाहर निकालेगा। मतलब जो ब्लू लाइट आपको हार्म करती है ना वो आपके आंखों को चुभेगी नहीं। बाकी इसमें T U V Rheinland flicker free certification भी है, क्योंकि इसमें 2160 हर्ट्ज़ की P W M dimming technology use की गई है। इसका मतलब क्या होता है, जब आप रात को मोबाइल यूज़ करते हो तब आपका समझो कि ज़्यादा मतलब लाइट बीट कुछ नहीं लगा है, तो आपकी जो फ़ोन की ब्राइटनेस एकदम लो है ना, तो जो डिस्प्ले फ्लिकर होता है, एमोलेड डिस्प्ले फ्लिकर होता है, चाहे तो टेस्ट करके देख लो अंधेरे में, लेकिन जो ये डिस्प्ले होता है ना तो ये फ्लिकर नहीं करता। ये फ्लिकर नहीं करता ना तो आपकी आंखें ना ख़राब नहीं होते। जब पूरा ब्राइटनेस लो पे रहता है ना तब ये फ्लिकर नहीं करता, क्योंकि इसमें two hundred hundred and two thousand one hundred and sixty hertz की P W M technology use की गई है। तो मैं आपको एक डेमो दूंगा बाद में कि ये, ये फ्लिकर कैसे होता है अपना एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन। जल्दी एक शॉर्ट्स आ जाएगा।
बाकी इसमें ना automatically turns in low light हो जाता है ये। इसमें one thousand two hundred and sixty hertz का इंस्टेंट टच सैम्पलिंग रेट है H D R ten plus का सपोर्ट है hundred percent D C I P three colour gamut का भी सपोर्ट है मतलब कलर्स भी काफ़ी अच्छे से पंची कलर्स प्रोड्यूस कर पाएगा। एट हंड्रेड नीट्स की ग्लोबल पीक ब्राइटनेस है, ऐसा रियलमी के वेबसाइट पे लिखा गया है। लेकिन बाकी जो टेक रिव्यूअर है वो कह रहे हैं कि नाइन फिफ्टी नीट्स की ब्राइटनेस है, लेकिन जो रियलमी ने अपने वेबसाइट पे दी है तो वही कंसिडर मैं कर रहा हूँ। तो इसमें ultra dual linear stick ultra linear dual stereo speakers आते हैं जो ओप्पो ने इन्वेंट किए हैं, ओप्पो के टेन फाइव जी में दिए थे इन्होंने। तो ये जो स्पीकर्स क्या है, इसे ये डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट नहीं करते, लेकिन है ना बहुत लाउड साउंड आता है इसका। तो ये जो अच्छे से ना आपकी स्पीकर की क्वालिटी है, लेकिन बस डॉल्बी एटमॉस सपोर्टेड नहीं है। इसमें हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट दिया गया है। इसमें processor MediaTek Dimensity ten eighty chip आती है जो कि सिक्स नैनोमीटर पे बेस्ड है। तो ये जो चिप है ना काफ़ी बैटरी एफिशिएंट है। रियलमी ने पिछले बार से बहुत माइनर सा अपग्रेड किया है। माइनर ने हम माइन्यूट कह सकते हैं क्योंकि पिछली बार MediaTek Dimensity nine twenty five G chip use की गई थी, लेकिन इस बार टेन एटी चिप यूज़ की गई है। एटलीस्ट ये थर्टीन हंड्रेड यूज़ कर देते ना तो और बेटर हो सकता था काम। सिक्स नैनोमीटर पे बेस्ड है, बैटरी एफिशिएंट तो आजकल के फ़ोन्स में प्रोसेसर होते ही है। पूरी की पूरी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और इसमें एटी वाट का सुपर वूक चार्जिंग है, लेकिन ये फ़ोन है ना सिक्सटी सेवन वाट को सपोर्ट करता है, तो आपका फ़ोन है ना सिक्सटी सेवन वाट को ही सपोर्ट करेगा। तो रियलमी ने चार्जिंग में बस सेवन वाट्स का अपग्रेड किया है। पिछले बार सिक्सटी वाट की चार्जिंग थी, इस बार सिक्सटी सेवन वाट की दी गई है। रैम के बारे में बात करते हैं, इसमें L P D D R four X RAM मिलती है, U F S three two point two की स्टोरेज मिलती है। रियलमी एटलीस्ट है ना L P D D R four X देता, ठीक है, लेकिन इन्होंने L P D D R four X दिए, लेकिन U F S three point one storage देनी चाहिए थी एटलीस्ट, लेकिन रीड राइट स्पीड कम आती फिर ऐसे जो RAM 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 ROM type देने देते हैं तो। बाकी कनेक्टिविटी के कनेक्टिविटी के बारे में बात करते हैं, फाइव जी के पूरे इसमें ग्यारह बैंड्स मिल जाते हैं और डुअल फाइव जी सिम का भी सपोर्ट है, मतलब फाइव जी के आप दो सिम्स इसमें लगा के मस्त यूज़ कर सकते हो। डुअल फोर जी वोल्टी है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू का सपोर्ट है, वाईफाई सिक्स है। तो ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री और वाईफाई सिक्स ही होता ना तो और लेटेस्ट हो जाता। सॉफ्टवेयर के बारे में बात करते हैं, Realme U I three point zero आता है, सॉरी फोर पॉइंट ज़ीरो आता है, जो कि एंड्रॉयड थर्टीन पे बेस्ड है। और सॉफ्टवेयर में भर भर के कचरा डाल दिया है इन्होंने। पिछले बार इन्होंने क्या किया था, ब्लोटवेयर तो थे, लेकिन इस बार जब आप फ़ोन सेटअप करते हैं ना, तब रिकमेंडेशन देता है कि ये ऐप इंस्टॉल करो, वो ऐप इंस्टॉल करो। और इतनी गंदी गंदी ऐप्स है इस फ़ोन में, मैं आपको क्या बताऊँ। समझ ले, समझ लेना उस टाइप की ऐप्स है इस फ़ोन में realme ने भर के दिए। अब ये ऐसा क्यों करते हैं, फ़ोन को अगर सस्ता बनाना है ना, तो जो ब्रांड है ना, इन्हें पैसे देती है कि आप हमारे ऐप्स इंस्टॉल करो अपने फ़ोन में, तो इनके फ़ोन की ना प्राइस वो बराबर घट जाती है। इसलिए तो realme ब्लोटवेयर देता है, इसलिए इनकी प्राइस जल्दी से ड्रॉप हो जाती है फ़ोन लॉन्च होने के बाद। अभी समझ में आया आपको realme का फंडा क्या चल रहा है। कैमरा के बारे में बात करते हैं, 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, पिछली बार 50 मेगापिक्सल का, लेकिन रुको जरा सब्र करो। इसमें एच एम सिक्स सेंसर दिया है जो कि सैमसंग का है। Sony I M X seven sixty six इससे बेटर है, लो लाइट में अच्छे से परफॉर्म कर।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
I S भी नहीं दिया है, पिछली बार क्या ओ I S तो भी था, ऐसा कह रहे थे फोटोज़ में ओ I S पिछली बार वर्क करता था, लेकिन इस बार ओ I S ही नहीं दिया है, तो क्या कर लेंगे, फोटोज़ कैसे अच्छे आ पाएंगे इस फ़ोन से। तो कैमरा में इसमें बस एक सौ आठ मेगापिक्सल का सेंसर है ना, चिपका के आपको दे दिया है कि लोगों को लगे कि realme ने ज़्यादा मेगापिक्सल दिया है, मतलब कैमरा और अच्छा होगा। बाकी 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 112 degree F O V, at least 150 degree F O V देना चाहिए था। 2 मेगापिक्सल का मैक्रो तो हमारे ज़िंदगी में पनवती जैसा बैठा ही है, वो हटने नहीं वाला है। I think 2025 तक ये मैक्रो का क्रेज चलता रहेगा। 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, सेंसर इसमें सारे आते हैं, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो कि काफ़ी फास्ट और रिलायबल वर्क करता है। फेस अनलॉक भी है, वो भी काफ़ी फास्ट है। प्राइस के बारे में बात करते हैं, six one twenty eight variant के लिए जो प्राइस है वो है twenty four thousand triple nine, eight one twenty eight के लिए जो प्राइस है वो है twenty five thousand triple nine. तो आपको है ना ये फ़ोन कैसा लगा, मैं आपको फाइनल वर्डिक्ट या कंक्लूजन देता हूँ। देखो गाइस, पिछले बार से इन्होंने क्या डिग्रेड किया है, ओ I S नहीं दिया है, ग्लास बैक नहीं दी है, बाकी कैमरा में डिग्रेड तो हंड्रेड परसेंट हुआ ही है। इन्होंने क्या किया है, डिस्प्ले में तो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर दी है, दुनिया भर की इंप्रूवमेंट डिस्प्ले में कर दी इन्होंने। डिस्प्ले एकदम टॉप नॉच वाला है। प्रोसेसर में 10-20 परसेंट का अपग्रेड दिया है। बैटरी तो 4500 एम एच की थी, बैटरी और चार्जिंग में भी अपग्रेड किया गया है। रैम एंड रोम भी वो भी सेम है। तो आपको है ना अगर बेस्ट डिस्प्ले, कर्व डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए, प्रीमियम थोड़ा सा, वो भी realme का, लेकिन आप इसे बाय कर सकते हो, लेकिन एक प्रॉब्लम है, इसमें ब्लोटवेयर ज़्यादा थे, तो आप उसे मैनेज कर सकते हो तो कर लेना। तो realme हम गुजारिश करते हैं realme से कि वो अपडेट डाल दे इसमें और सारे के सारे सारे के सारे नए ब्लोटवेयर इरेज करेंगे। एटलीस्ट जो रिकमेंडेशन आते हैं ऐप इंस्टॉल करने के बाद उसको तो भी कम कर दे, ताकि इनका नाम बदनाम ना हो, टेक रिव्यूअर्स के जो माइंडसेट है वो चेंज ना हो। तो फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। आपको क्या करना है हर वक्त में बताना पड़ता है। अरे सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब, अपने भाई का चैनल है, जल्दी से सब्सक्राइब ठोक दो। थाउजेंड सब्सक्राइबर एक बार रीच हो गए क्या, मैं रिव्यू यूनिट्स लेके आऊँगा। तो फिलहाल के लिए बाय गाइस।